हेलो, आज मैं आपको वेज आलू पनीर सेंडविच बनाना सिखाऊंगी, जो खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी बनाए, आप केवल 2-3 मिनट में बना सकते हो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को लाइक करें, कमेंट करें, सेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके वेल आइकन ओन करें सेंडविच बनाने के लिए हम 4 ब्रयाड के पीस ले लेंगे अब हम सबसे पहले इनके उपर होममेट गिरीन चटनी लगा लेंगे चटनी लगा देने के बाद हम इनके उपर उबले हुए आलू की सिलाइस भी लगा लेंगे उबले हुए आलू लगा देने के बाद हम फिर इनके उपर प्याज की सिलाइस लगा लेंगे ओर इनके उपर दो-दो टमाटर भी लगा लेंगे हमने इसके ऊपर सिमला मिर्च की सेलाइस लगाई है आप चाहे तो और भी सबजी ले सकते हो अब हम इसके ऊपर एक सेलाइस पनीर की भी रख देंगे अब हम इनके ऊपर ठोड़ी चीलि फिलैक्स भी डाल देंगे अब हम इसके उपर चाट मसाला और काली मिर्च डाल लेंगे अब हम इसके उपर सुआद अनुसार नमक भी डाल लेंगे अब हम इसके उपर थोड़ा पनीर भी कस लेंगे अब हम ब्रेड के दूसरे पीस पर भी चटनी लगा लेंगे अब ब्रेड के दूसरे पीस को भी सेंडवीच के उपर रख लेंगे अब हम अपने सेंडवीच को टूस्टर के अंदर रख लेंगे अब आप देख सकते हूँ चार से पांच मिनट के बाद हमारा सेंडवीच तैयार है अब आप देख सकते हो हमारा सेंडवीच कितना ज़्यादा टेस्टी और करंची बना है अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके वेल आइकन ओन करें